क्या Babasaheb भीमराव अंबेडकर की मौत के पीछे वाकई उनकी दूसरी पत्नी सविताबाई का हाथ था या उनकी मौत की वजह कुछ और थी? ये सवाल अक्सर घूमता ही रहता है। हमारे देश के राष्ट्र और संविधान निर्माता Babasaheb की मौत 6 दिसंबर 1956 को हुई थी, लेकिन Babasaheb Ambedkar की मौत के पीछे ना जाने कितने कारण सामने आए। कोई कहता है कि Babasaheb की रहस्यमय मृत्यु हुई थी, तो कोई कहता है कि उनकी मृत्यु डायबिटीज बीमारी से बुरी तरह ग्रसित होने के कारण हुई थी, तो कोई Babasaheb की मौत की वजह उनकी दूसरी पत्नी सविताबाई को बताता है। सविताबाई पर आरोप लगते हैं कि उन्होंने Babasaheb की हत्या की साजिश रची थी। Babasaheb की मौत पर एक वाक्य ये भी सुनने को मिलता है कि 6 दिसंबर 1956 जब Babasaheb की मौत हुई थी, उस दिन Babasaheb दिल्ली में ही थे। दिन में सब कुछ ठीक चल रहा था। Babasaheb एक दिन पहले 5 दिसंबर की शाम कुछ लोगों से मिले, फिर उन्हें सिर दर्द होना शुरू हो गया। उन्होंने सहायक से अपना सिर दबवाया और खाना खाया। यहाँ तक कि सोने से पहले Babasaheb ने अपना पसंदीदा गीत गुनगुनाया था, किताब पढ़ी थी और सुबह जब देखा तो Babasaheb बिस्तर पर मृत पाए गए। इस घटना पर कुछ लोग कहते हैं कि Babasaheb को सोते-सोते हार्ट अटैक आ गया था, जिसके कारण उनकी मौत हो गई। जबकि Babasaheb के परिवार वाले हमेशा Babasaheb की मौत को लेकर एक बड़ी साजिश का दावा करते रहते हैं, लेकिन Babasaheb की मृत्यु को लेकर आज तक कोई आधिकारिक जानकारी नहीं मिल पाई और ना ही इनकी मौत के पीछे का राज खुला। हाँ, लेकिन एक आरटीआई कार्यकर्ता आर एच बंसल ने राष्ट्रपति सचिवालय में आवेदन कर पूछा था कि Babasaheb की मृत्यु प्राकृतिक थी या फिर हत्या। एच बंसल ने Babasaheb की पोस्टमार्टम रिपोर्ट के एक कॉपी को भी मांगा था, लेकिन भारत सरकार की तरफ से जवाब में कहा गया कि Babasaheb की मृत्यु से संबंधित जानकारी हमारे किसी भी विभाग के पास नहीं है। ठीक इसी तरह प्रसिद्ध महर्षि दयानंद विश्वविद्यालय के पूर्व प्रोफेसर प्रदीप सिंह ने Babasaheb की मौत पर कहा है, सरकार द्वारा इस बारे में आरटीआई के तहत दिया गया जवाब अपने आप में आश्चर्यजनक है, क्योंकि अब तक पाठ्य पुस्तकों में यही पढ़ाया जाता रहा है कि Babasaheb की मौत बीमारी से हुई थी। महर्षि दयानंद कहते हैं कि सरकार द्वारा Babasaheb की मौत पर कहना कि हमारे पास कोई जानकारी उपलब्ध नहीं है, ये अपने आप में काफी चकित करने वाली बात है। खैर, Babasaheb की मौत से रिलेटेड अलग-अलग अटकलें लगाई जाती हैं, अलग-अलग तथ्य बताए जाते हैं, अलग-अलग तर्क दिए जाते हैं। कभी उनकी बीवी को इस बात का जिम्मेदार बताया जाता है तो कभी उनकी बीमारी को इस बात का जिम्मेदार बताया जाता है, लेकिन आज तक इस बात की पुष्टि नहीं हुई है कि Babasaheb की मृत्यु की असल वजह क्या थी। आपको क्या लगता है Babasaheb की मृत्यु कैसे हुई थी? हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा। बने रहिए हमारे साथ, तब तक के लिए नमस्कार।